पूर्व महापावर सुधाकर 169 ने के जन दिन पर जन सेवी उपक्रम अंसुया 169 ने डिव्यांक बच्चों में बाटा राशन नौइमबाई के पूर महापौर सुधाकर सोनोने के जन दिन पर रबाले के अंबेटकर नगर प्रभाग 19 और 20 में सामाजिक कारिकरमों का आयोजन किया गया यहां सुया सोनोने टरस दोरा सेग्रो बच्चों को किताबे और रासन वित्तित किये गए साथी दिव्यांग बच्चों को रासन किताबे और बैक्स पाटे गए काशिरम हिंदी विद्याले में आयोजित कारिकरम में बोलते हुए सुधाकर सोनोने ने कोरोना महामारी में साउधानी बरतनी की अपील की उन्होंने कहा कि सामाजिक दूरी शब्द का उपयोग करना बंद करें क्योंकि यह शब्द छुआ च्छूत को बढ़ावा देता है इसलिए सामाजिक दूरी शब्द की जगए सुरपछित अंतर शब्द का उपयोग करें पूर महापावण ने कुरोना महामारी में चरही शिक्षा व्यवस्ता पर गंभीर सवाल खड़े किये उन्होंने कहा कि महाराश सरकार कहती है कि दस्वीं की परिक्षा तने समय पर होगी इसका मतलब यह है कि बच्चों को बिना पड़े ही परिक्षा देनी पड़ेगी ऐसे में अमीर घरों के बच्चे जिनके पास संसाधन है वो तो पास हो जाएंगे और गरीब घरों के बच्चे फेल हो जाएंगे फिर आने वाले समय में इन गरीब बच्चों के साथ सामाजिक दूरी होगी और यह बच्चे कलत रास्ते पर भटक जाएंगे जो देश के लिए एक खतरनाक संदेश होगा सरकार ने यह निकाला और कहा कि स्कूल शुरू नहीं होगे 31 डिसंबर तक स्कूल बंद रहेगी लेकिन उसके नीचे की दो लाइने थी उसमें लिखाता माध्यमिक और उच्चे माध्यमिक जो है वो सेडूल से परिक्षा होगी तो इसका मतलब जो बच्चे स्कूल में ही नहीं गया है वो शेडूल से अगर परिक्षा देगा तो वो फेल होगा और जो लोग शिक्षा वेवस्ता को अच्छी तरह समझ पा रहे हैं उन्हों लोगों ने कापी तैयारी कर रखी है और वो जो बच्चे पास हो जाएंगे आई आई टी होगी विजेट आए होगी या मेडिकल में तुम्हारा जे जे होगा सायन होगा जितने भी सरकारी मेडिकल सीर्स होगे वो सारे के सारे ऐसे बच्चों को जाएंगे और आप और मैं रास्ते पर पत्थर मारते वे नजर आएंगे ब्यूरो रिपोर्ट टीवीवन इंडिया लेटेस्ट अपडेट और खबरों के लिए टीवीवन इंडिया को सब्सक्राइब करे और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आईकोन को दबाना मत भूले